बजहर किस जनजाति का मुख्य त्योहार है? दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर थारू। बजहर जो त्योहार है ये थारू जनजाति का मुख्य त्योहार है, जो कि दोस्तों बैसाख या जेठ के महीने में, ज्येष्ठ के महीने में मनाया जाता है। तो ये आपको याद रखना है। थारू लोग दोस्तों दिवाली को ये लोग शोक पर्व के रूप में मनाते हैं। थारू लोग दिवाली को तो शोक पर्व के रूप में मनाते हैं, जबकि ये लोग होली को धूमधाम से मनाते हैं और होली के अवसर पर दोस्तों ये लोग करते हैं खिचड़ी नृत्य। खिचड़ी नृत्य करते हैं थारू लोग होली के समय। ये भी आपको याद रखना है, एग्जाम में पहले पूछा जा चुका है। इसका सही उत्तर हो जाएगा बजहर त्योहार हो जाएगा दोस्तों थारू का। थारू लोग उधम सिंह नगर में रहते हैं। अगला है, उत्तराखंड में उत्कृष्ट विधायक पुरस्कार के पहले प्राप्तकर्ता कौन थे? ये दोस्तों दिया गया था प्रकाश पंत को। Prakash Pant option number C हो जाएगा इसका सही उत्तर। उत्तराखंड में उत्कृष्ट विधायक पुरस्कार दोस्तों ये दिया गया था प्रकाश पंत को। ये आपको याद रखना, ये दोस्तों दिया गया था इन्हें 2008 में। ये भी आपने परीक्षा वाणी में पढ़ा होगा। प्रकाश पंत दोस्तों उत्तराखंड विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष थे। प्रथम अध्यक्ष कौन थे उत्तराखंड विधानसभा के? ये थे दोस्तों प्रकाश पंत। यशपाल आर्य प्रथम निर्वाचित विधानसभा के अध्यक्ष थे, ये भी आपको याद रखना है। इनकी दोस्तों एक कहानी भी है, वो है दोस्तों एक थी कुसुम। एक थी कुसुम प्रकाश पंत की दोस्तों ये कहानी है। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, the Chipko movement a people's history पुस्तक के लेखक कौन है? दोस्तों अगर आपने सोचा है कि सुंदरलाल बहुगुणा इसका उत्तर है, दोस्तों आप बिल्कुल गलत हैं। इसका सही उत्तर है दोस्तों डॉक्टर शेखर पाठक। शेखर पाठक की ये पुस्तक है the Chipko movement a people's history, तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा उत्तराखंड में कुली बेगार प्रथा, इस पुस्तक के लेखक कौन है? वो भी दोस्तों शेखर पाठक ही हैं। एशिया की पीठ पर दोस्तों शेखर पाठक और उनकी पत्नी उमा भट्ट के द्वारा लिखी गई है एशिया के पीठ पर पुस्तक। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा डॉक्टर शेखर पाठक। अजय रावत की दोस्तों उत्तराखंड की बुक तो आप पढ़ते होंगे, अजय पाल की बुक भी आपने सुना ही होगा, खैर ये तो छोड़िए। इसके अलावा दोस्तों जो अजय रावत जी की बुक है हिस्ट्री ऑफ गढ़वाल है, मैन एंड फॉरेस्ट है। सुंदरलाल बहुगुणा भी ऑप्शन में है, तो सुंदरलाल बहुगुणा की दोस्तों पुस्तक है वो है Richard Senter Bob Baker. Richard Senter Bob Baker दोस्तों सुंदरलाल बहुगुणा की पुस्तक है। अगला प्रश्न है, नागेंद्र सकलानी कब शहीद हुए थे? तो दोस्तों ये शहीद हुए थे 1948 में, 11 फरवरी या जनवरी, तो दो ऑप्शन तो हमारे कट गए। तो इसका सही उत्तर दोस्तों 11 जनवरी 1948 को नागेंद्र सकलानी शहीद हुए थे। कीर्तिनगर आंदोलन दोस्तों हुआ था, कीर्तिनगर आंदोलन कीर्तिनगर टिहरी में पड़ता है। तो ये दोस्तों कीर्तिनगर आंदोलन है, ये हुआ था 11 जनवरी 1948 को। इसमें एक तो नागेंद्र सकलानी शहीद हो गए थे और एक भोलू राम शहीद हो गए थे, भोलू राम, भोलू राम जरधारी, भोलू राम भी इसमें शहीद हो गए थे। अगला प्रश्न है, वीडियो की परीक्षा में दोस्तों आया हुआ था, किसी शिफ्ट में प्रश्न आया हुआ था, वर्ष 1935 में स्थापित बाल सभा के संस्थापक कौन थे? अब देखिए ऑप्शन, श्रीदेव सुमन, सत्यप्रसाद रतूड़ी, बद्रीदत्त पांडे, ता, तोताराम गैरोला। तो इसका सही उत्तर दोस्तों सत्य प्रसाद रतूड़ी 1935 में स्थित, स्थापित बाल सभा के संस्थापक थे। ये दोस्तों सकलाना पट्टी के उनियाल गांव में 1935 में सत्य प्रसाद रतूड़ी ने बाल सभा की स्थापना की थी। इसका उद्देश्य ये था कि जो छात्र छात्राएं हैं इनमें राष्ट्रीयता का प्रचार करना था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, सैनिकों की प्यास बुझाने के लिए रानीखेत के पास चौबटिया में 1903 में तत्कालीन वायसराय द्वारा किस बांध का निर्माण किया गया? विक्टोरिया बांध दोस्तों ये भीमताल बांध है, वहीं पर है, उसी का नाम है। कोठार बांध कोसी नदी पर अल्मोड़ा हो जाएगा। इचारी बांध दोस्तों ये टोंस नदी पर है, ये हो जाएगा दोस्तों भालू बांध, भालू बांध, भालू डैम, ये दोस्तों रानीखेत में है, 1903 में इसका निर्माण किया गया था। तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, दून पुस्तकालय अनुसंधान केंद्र की स्थापना कब की गई? दोस्तों ये की गई थी 2006 में। 2006 में 16 मार्च, खैर डेट तो नहीं आएगी, गूगल में सर्च किया तो ये डेट आ रही थी। तो 16 मार्च 2006 को दोस्तों दून पुस्तकालय शोध केंद्र की स्थापना हुई थी, जहां दोस्तों परेड ग्राउंड है उसी के आसपास ये हुई थी। बाकी दून वाले बच्चों को आस, आसानी से पता होगा। अगला प्रश्न है, कोविड नाइन्टीन रोगियों को ऑक्सीजन, बिस्तर, प्लाज्मा प्राप्त करने में मदद के लिए मिशन हौसला किसके द्वारा शुरू किया गया? दोस्तों उत्तराखंड पुलिस परीक्षा में आ सकता है। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा उत्तराखंड पुलिस ने चलाया था मिशन हौसला, ये आपको याद रखना है, सीधे सीधे एग्जाम में आपको प्रश्न देखने को मिल सकता है। अगला है, सूर्य किरण नामक भारत और नेपाल का संयुक्त सैन्य अभ्यास उत्तराखंड के किस जिले में किया गया? पहली बात दोस्तों आपको ये याद रखना है कि जो सूर्य किरण युद्धाभ्यास है दोस्तों ये जीके में भी आ सकता है, ये आपको याद रखना दोस्तों, ये होता है भारत और नेपाल के बीच। दोस्तों ये पिथौरागढ़ जिले में आयोजित किया गया था, ये आपको याद रखना है। कुछ और युद्धाभ्यास दोस्तों उसे जान लेते हैं जो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण एग्जाम की दृष्टि से आ सकते हैं। जैसे दोस्तों मालाबार, मालाबार युद्धाभ्यास दोस्तों ये होता है भारत, जापान और यूएसए के बीच, ये आपको याद रखना बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसके अलावा दोस्तों आपको याद रखना मित्र शक्ति, उसे बहुत सारे युद्धाभ्यास है मित्र शक्ति, ये दोस्तों होता है भारत और श्रीलंका के बीच, भारत और श्रीलंका के बीच होता है मित्र शक्ति युद्धाभ्यास। इसके अलावा दोस्तों आपको याद रखना वज्र प्रहार, ये होता है दोस्तों भारत और यूएसए के बीच, वज्र प्रहार भारत और यूएसए के बीच होता है, तो ये भी आपको याद रखना है।
अगला प्रश्न है 2030 तक उत्तराखंड के किस शहर में एक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के पूरा होने का प्रस्ताव है? दोस्तों ये कैबिनेट मंत्री सतपाल महाराज ने ये 2030 तक एक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो बनाने की घोषणा की थी, तो ये कहाँ पर की थी इन चार जनपदों में आपको बताना दोस्तों, ये की थी हरिद्वार में। तो हरिद्वार में दोस्तों बनेगा, तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन उत्तराखंड में स्थित नहीं है? B H E L Bharat heavy electricals limited दोस्तों हरिद्वार में है। H M T Hindustan machine tools बंद हो गई है रानीबाग में, बिल्कुल सही है। I D P L दोस्तों ये भी है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड हॉल दोस्तों ये हमारे यहाँ नहीं है, ये बेंगलुरु में इसकी शाखा मिल जाएगी। और इसके अलावा बेंगलुरु में है, मतलब मुख्यालय है, बेंगलुरु हो गया, और इसके अलावा दिल्ली हो गया, यानी कि दिल्ली में हो गया। इसके अलावा कर्नाटक में दोस्तों ये सब यहाँ आपको मिल जाएगा, ये हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस जोड़े का मिलान सही नहीं है? गेंदी मेला दोस्तों यही गलत है, क्योंकि दोस्तों गेंदी मेला पहाड़ी होके दोस्तों ये लगता है पौड़ी में, पौड़ी, तो ये गलत हो जाएगा, बाकी ये सभी सही हैं। चैती मेला दोस्तों उधम सिंह नगर में लगता है। जौलजीबी मेला काली और गोरी नदी के संगम पर पिथौरागढ़ में लगता है। मौड़ मेला दोस्तों अगलाड़ नदी पर टिहरी गढ़वाल में दोस्तों ये होता है, तो ये हो जाएगा, ये सभी सही हैं, ये यहाँ पर उत्तर हो जाएगा गेंदी मेला जो कि लगता है पौड़ी में। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के किन जिलों में मैग्नेसाइट खनिज की प्रमुखता है? मैग्नेसाइट दोस्तों आपको ये मिलेगा चमोली, बागेश्वर, पिथौरागढ़, अल्मोड़ा। तो उत्तरकाशी आ गया है, ये उधम सिंह नगर आ गया, ये ऑप्शन हट जाएगा। चमोली हो गया, बागेश्वर हो गया, पिथौरागढ़ हो गया, अल्मोड़ा हो गया, तो यहाँ पर टिहरी हो गया, ये भी नहीं होगा दोस्तों। इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आपने दोस्तों पढ़ा होगा कि अल्मोड़ा के झिरौली क्षेत्र और पिथौरागढ़ के चंडाक में मैग्नेसाइट के भंडार पाए जाते हैं। ये दोस्तों जो झिरौली है ये बागेश्वर और अल्मोड़ा की लगभग लगभग सीमा पर पड़ता है, तो ये भी आपको याद रखना है, अल्मोड़ा, बागेश्वर, झिरौली जो भी आए तो आप टिक कर सकते हैं। तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा प्रमुखता से मिलता है दोस्तों मैग्नेसाइट बागेश्वर, चमोली, पिथौरागढ़ और अल्मोड़ा, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है दोस्तों, चार ताल यहाँ पर दिए हुए हैं। डोडी ताल, छेकोन वाला ताल उत्तरकाशी में है। देवरिया ताल दोस्तों टिहरी, नहीं नहीं, देवरिया ताल दोस्तों रुद्रप्रयाग में है। आपके दोस्तों परीक्षा वाणी बुक का रिवीजन यहाँ पर अच्छा हो रहा है। देवरिया ताल दोस्तों रुद्रप्रयाग में है। बेनी ताल दोस्तों चमोली में है। बासुकी ताल लाल पानी वाला टिहरी और रुद्रप्रयाग की सीमा पर है। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा देवरिया ताल, ये हो जाएगा रुद्रप्रयाग में। देवरिया ताल हो जाएगा रुद्रप्रयाग में। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के योजना आयोग की स्थापना कब की गई? दोस्तों ये की गई थी 2001 में, और यहाँ पर तीन ऑप्शन 2001 के हैं। तो 31 मार्च 2001 को उत्तराखंड के राज्य योजना आयोग की स्थापना की गई थी, ये आपको याद रखना है। भारत में योजना आयोग की स्थापना दोस्तों ये की गई थी 15 मार्च 1950 को, तो ये भी आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में आरबीआई का उप कार्यालय स्थापित कब किया गया था? जबरदस्त क्वेश्चन है दोस्तों, उत्तराखंड में आरबीआई का उप कार्यालय कब स्थापित किया गया था? तो ये किया गया था 30 जून 2006 को। ये प्रश्न दोस्तों एग्जाम में पूछा जा चुका है, इसलिए आपको याद रखना है क्योंकि देहरादून में आरबीआई की एक शाखा भी खोली गई थी 30 जून 2006 को। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा स्थान उच्चतम ऊंचाई पर स्थित है? यहाँ पर दोस्तों पंचप्रयाग दिए हुए हैं, यूकेपीएससी ने प्रश्न पूछा हुआ था। तो पंचप्रयाग दोस्तों सबसे पहला प्रयाग कौन सा है? वो है दोस्तों विष्णु प्रयाग। तो ऐसे ही आप टिक कर सकते हैं, विष्णु प्रयाग, नंद प्रयाग, कर्ण प्रयाग, रुद्र प्रयाग, देव प्रयाग। तो ये दोस्तों हमारे पांच प्रयाग हैं और इनमें दोस्तों सर्वाधिक ऊंचाई पर जो प्रयाग है यह दोस्तों विष्णु प्रयाग। विष्णु प्रयाग सब में दोस्तों अलकनंदा नदी रहेगी, सब में अलकनंदा रहेगी। साथ ही दोस्तों अलकनंदा के साथ जैसे देवप्रयाग में अलकनंदा, भागीरथी, कर्ण प्रयाग में अलकनंदा पिंडर, नंद प्रयाग में अलकनंदा नंदाकिनी, रुद्रप्रयाग में अलकनंदा और मंदाकिनी, और विष्णु प्रयाग में अलकनंदा और धौली गंगा या विष्णु गंगा। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी दो नदियां एक दूसरे से नहीं मिलती हैं? कौन सी दोस्तों सहायक नहीं है, ये आपको देखना है। काली सरयू बिल्कुल दोस्तों होता है इनका, गंगा और नयार दोस्तों ये भी सही है। यमुना टॉन्स, तो यमुना की जो सबसे प्रमुख सहायक नदी वो तो टॉन्स ही है। तो ये सभी दोस्तों हैं। कोसी और गगाय दोस्तों नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों गगाय जो है पश्चिमी रामगंगा की हो जाती है, तो कोसी की नहीं, ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राजवंश का वर्णन पाणिनि के अष्टाध्यायी में मिलता है? किस राजवंश का वर्णन पाणिनि के अष्टाध्यायी में मिलता है दोस्तों? ये मिलता है कुणिंद राजवंश का वर्णन मिलता है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा दोस्तों महाभारत में भी, महाभारत में भी कुणिंद राजवंश का वर्णन मिलता है, ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा दोस्तों विदेशी लेखक टॉलमी ने भी कुणिंद शासन का वर्णन किया है, ये भी आपको याद रखना है। तो राजवंश का वर्णन पाणिनि के अष्टाध्यायी में मिलता है दोस्तों, ये जगह कुणिंद। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड का प्रथम राजनीतिक वंश दोस्तों ये कौन सा था? ये था कुणिंद। और प्रथम ऐतिहासिक वंश ये था कत्यूरी। अगला है, किस राजा ने श्रीनगर के पास देवलगढ़ में अपनी कुलदेवी राजराजेश्वरी का मंदिर स्थापित किया? दोस्तों ये क्या था? अजय पाल ने। अजय पाल ने देवलगढ़ में अपनी कुलदेवी राजराजेश्वरी का मंदिर, इसके अलावा सत्यनाथ व भैरव गुफा का मंदिर का जीर्णोद्धार कराया था अजय पाल ने, ये भी आपको याद रखना है। अजय पाल ने दोस्तों देवलगढ़ को 1512 में राजधानी बनाई थी। इसके अलावा देवलगढ़ से 1517 में राजधानी बनाई थी अजय पाल ने, कहाँ? श्रीनगर में। तो ये भी आपको याद रखना है। तो ये हो जाएगा अजय पाल अज्जू भाई।
अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन में उत्तराखंड के पहले स्वतंत्रता सेनानी कालू मेहरा द्वारा किस गुप्त संगठन का गठन किया गया? दोस्तों ये प्रश्न कई बार एग्जाम में आता है। ये हो जाएगा क्रांतिवीर नामक गुप्त संगठन का गठन किया था स्वतंत्रता सेनानी कालू मेहरा ने, जो कि दोस्तों लोहाघाट के समीप बिसुम गांव के थे। इनका जन्म हुआ था 1831 में। अगला प्रश्न है, प्रेम सभा दोस्तों ये, ये काशीपुर में की थी गोविंद वल्लभ पंत ने 1914 में, हैप्पी क्लब 1903 में गोविंद वल्लभ पंत ने। तो क्रांतिवीर हो जाएगा दोस्तों कालू मेहरा। अगला प्रश्न है, राजा सील वर्मन ने, राजा सील वर्मन से संबंधित कालसी के पास कौन सा स्थल है? दोस्तों ये है जगतग्राम। सील वर्मन दोस्तों ये गोत्री वंश का शासक था। सील वर्मन जो है ये गोत्री वंश का शासक था। सील वर्मन ने दोस्तों देहरादून के जगतग्राम में बाढ़ वाला यज्ञ वेदिका का निर्माण कराया था। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में आता है। सील वर्मन ने देहरादून के जगतग्राम में बाढ़ वाला यज्ञ वेदिका का निर्माण कराया था, ये आपको याद रखना है। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। और यमुना तट पर दोस्तों सील वर्मन ने अश्वमेध यज्ञ भी कराए थे। अगला है, हिंदू तीर्थ स्थल जागेश्वर के मुख्य देवता कौन है? बिल्कुल आसान है दोस्तों, कटारमल किससे संबंधित है? कटारमल सूर्य मंदिर, अपने आप ही निकल जाता है मुँह से, कटारमल सूर्य मंदिर। और जागेश्वर दोस्तों ये हो जाएगा भगवान शिव को समर्पित है जागेश्वर में। जागेश्वर धाम में दोस्तों 125 मंदिरों का समूह है। बाकी आपने परीक्षा वाणी में पढ़ा होगा कि अन्य बुकों में कि 124 मंदिर, छोटे बड़े मंदिरों का समूह है। लेकिन दोस्तों हाल ही में मैं वहाँ गया था तो वहाँ दोस्तों 125 मंदिर लिखा हुआ था। तो 125 मंदिर दोस्तों जागेश्वर में है, तो ये आपको याद रखना है। जागेश्वर मंदिर जो मंदिर है दोस्तों, वहाँ बहुत सारे मंदिर है, लगभग 125 मंदिर हैं। तो इन मंदिरों का निर्माण दोस्तों कराया था कत्यूरी राजाओं को इसका श्रेय जाता है। कत्यूरी राजा शालिवाहन देव ने दोस्तों कराया था, ये आपको याद रखना है। केदारनाथ शैली में दोस्तों आपको जागेश्वर मंदिर जो समूह है वो आपको देखने को मिलेंगे। और यहाँ दोस्तों जटागंगा नदी बहती है, छोटी सी नदी है जटागंगा उसका नाम है, वो दोस्तों बहती है जागेश्वर में और उसी के किनारे जागेश्वर धाम स्थित है। ये जो जटागंगा दोस्तों ये सरयू की सहायक है, सरयू की सहायक है। अगला प्रश्न है, एच जी वाल्टन की पुस्तक ब्रिटिश गढ़वाल ए गजेटियर किस वर्ष प्रकाशित हुई? दोस्तों ये भी परीक्षा वाणी में है और आयोग ने पूछा भी था। ये दोस्तों हुआ था 1910 में, 1910 में प्रकाशित हुई थी एच जी वाल्टन की पुस्तक ब्रिटिश गढ़वाल गजेटियर। तो ब्रिटिश गढ़वाल गजेटियर किसकी पुस्तक है? यह है दोस्तों एच जी वाल्टन की। इसके अलावा अल्मोड़ा गजेटियर ये भी इन्हीं का है, देहरादून गजेटियर ये भी इन्हीं का है। अल्मोड़ा गजेटियर दोस्तों 1928 की है। देहरादून गजेटियर दोस्तों देख लीजिएगा कब की है। देहरादून गजेटियर का हिंदी अनुवाद दोस्तों ये क्या था? प्रकाश थपलियाल ने, प्रकाश थपलियाल ने क्या था? देहरादून गजेटियर का हिंदी अनुवाद 2006 में। ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकता है। इसका क्षेत्र का दोस्तों 1910 में। अगला है, साप्ताहिक समाचार पत्र स्वाधीन प्रजा किसने शुरू की? दोस्तों ये की थी विक्टर मोहन जोशी ने। विक्टर मोहन जोशी ने दोस्तों स्वाधीन प्रजा ये जो समाचार है इसको शुरू किया था। 1930 से लेकर दोस्तों ये चला था लगभग 1933 तक, ये आपको याद रखना है। मुंशी हरिप्रसाद टमटा ने दोस्तों ये किया था समता नामक समाचार पत्र का संपादन 1934 में अल्मोड़ा से, ये भी आपको याद रखना है।